नमस्कार मैं दिव्यत रादर तीस खबरों में आपका स्वागत है चले जानते हैं दिश्प्रदेस के अबता के प्रमुख खबरों को जंतर दल्य उनाइटेड में चल रहा सियासी घमासान अभी थमा नहीं है एक बाल फेर से मुद्दे पर बयान बादी शुरू हो गई है दरसल गुरुवार को जडियू MLC रामेश्वर महतो ने उपेंद्र कुस्वाह के पक्स में मोर्चा खोल दिया है रामेश्वर महतो ने क समलब 6 अरब डॉलर का प्रस्ताव रखा गया है और इसके साथ ही डिफेंस सेक्टर में भारत विस्व का तीसरा सबसे ज्यादा खर्च करने वाला देश बन गया है भारत सरकार ने पिछले साल के मुकाबले इस साल के डिफेंस बजट में 13 प्रतिसत का इजाफा किया है जि पी आईएस के के पाठा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और मुख्य सचीव से लिखे चिकायत की है आईएस पाठा के वाइरल वीडियों में बासा पता दिकारियों को गाली देने पर आपती दर्ज कराई गई है इससे पहले बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता निखिल आनंद ने आईएस के के पाठा को बर्खास्त करने की मांग कर डाली है सिंसेक साथ सुबर 248 अंकों की गिरावट के साथ 69,460 पर खुला और कारोबार शुरू किया लिफ्टी में भी 99 अंकों की गिरावट रही और 17,517 पर खुलकर कारोबार शुरू किया बाजार पराज शुरुआत से ही बिकवाली हावी रही और निवेशकों ने कल की मुनाफ़ा वसूली आज भी जारी रखी हाला कि थोड़ी देर के बाद ही निवेशकों ने फिर खरीदारी शुरू कर दी इसे सुबह 9.45 मिनित पर 196 अंकों की तेजी के साथ 69,904 पर पहुंच गया और खेमंति इंतिस कुमार ने कहा है कि विशेश राजे का दर्जा बिहार को मिलता तो बिहार का विकास और भी तेरी से होता उस्तम नियायले ने बुद्वार को वाट्चेप को मीडिया के माध्यम से व्यापक रूप से या प्रचार करने का निर्देश दिया है कि 2021 की गोपि पर पांच राश्ट्रिय समाचार पत्रों में प्रकासित करने का निर्देश दिया है। भाजपा के केंदर में सत्ता में आने के बाद से अब तक के कारेकाल की बात करते वह उन्होंने कहा है कि पिछले आच सालों में रेलवे पर बहुत काम हुआ है। कई सालों से इंफ्राय स्ट्रक्चर को लेकर कमिया थी उन पर आच साल खूब काम हुआ। अब बजट में एलान हुए फंट से इसे और भेतर करने में मदद मिलेगी। 1275 डेलवे स्टेशन अम्रित भारत स्टेशन प्रोग्राम के तहर तेजी से पूरे किये जाएंगे। बजट के प्राफधानों के अनुसार आने वाले कुछ महीनों में दो वंदे भारत ट्रेन बिहार के अलग-अलग स्टेशनों से गुजरेंगी। पटना से हावरा रूट पर एक वंदे एक्स्प्रेस ट्रेन चलाई जाएगे। इसके अलावे 12 से गया के रास्ते हावरा के लिए भी एक वंदे भारत ट्रेन को चलाया जाएगा। अडानी ग्रूप की कम्पनियों के सेर्स में भारी गिरावट के बाद चेयर्मेन गौतम अडानी ने एफपियो पर आगे बढ़ने को नैतिक रूप से गलत बताते हुए से वापस लेने का फैसला किया है। गौतम अडानी के इस पैसले पर कॉंग्रिस के वरिष नेता जैराम रमेश ने चुटकी लिए है। केवल भारत की करेतों फिल्म ने आठ दिनों में 349.75 करोर रुपय कमाए। ये फिल्म सबसे अधिक कमाई करने वाले फिल्मों में शामिल हो गई है। भारत ने बुदवार को अधि सूचना जारी कर संयुक्त राष्ट द्वारा अब्दुलरह्मान मक्की को वैस्विक आतंकी घोसित किये जाने के निर्णय को स्विकार कर लिया है। अब संयुक्त राष्ट के मानकों के अनुरूप मक्की पर भारत में भी प्रतिबंद लागू होंगे। संयुक्त राष्ट द्वारा वैस्विक आतंकी घोसित करने के बाद अपराधी की सभी सदस्य देशों के में संपती जब्त कर ली जाती है। उसकी यादरा पर प्रतिबंद लग जाते हैं। वह कोई भी लाइसेंसी हतियार नहीं रख सकता। जानकारी दी है। वितमंत्री ने कहा है कि नई कर्वेवस्था को डिफॉल्ट विकल्ग बनाना अनुचित है। आमकरदाता को पुरानी कर्वेवस्था में जो मामूली सामाजिक सुरक्षा मिलती थी यह उस पर चोट है। यह एक सम्मेदन सील बजट है जिसने आधिकतर लोगों की उम्मीदों को ठ्वेश पहुचाई है। वितमंत्री निर्मला सीता रमने अपने बजट भासन में कहा है कि उनका प्लैन उन सब्त रिसी की तरह है जो अम्रित काल में देश के विकास को दिशा देंगे। भारत में G20 की सबसे बरी जलक दिखाई देगी। इंडिया इनर्जी वीक में दुनिया भर के करीब 30 देशों से ज्यादा, इनर्जी मिन्चेस्टर दुनिया के 50 से भी ज्यादा, इनर्जी की बरी कंपनियों के CEO 650 से भी ज्यादा, एक्स्टीबीटर्स 30,000 से भी ज्यादा इनर्जी प्रोफेस्नल आ रहे हैं और नैने प्र आडानी समु के स्यरों में बरी गिरावट का मुद्दा छाया रहा किन्ट सरकार नियाद संसद में रास्टपती मूर्मू के अभी भासन पर धन्यवाद प्रस्ताव पेस करना है इस बीज विपक्ष ने संसद की कारवाई शुरू होते ही आडानी और हिरनबर्ग रिपोर्ट भारत को इस से वास्तविक नियंतरन डेखा और हिंद महासागर के आसपास अपने समग्द निगरानी तंत्र को मजबूत करने में मदद मिलेगी मामले से अबगत अधिकारियों ने विस्तरित ब्योरा दिये बिना बुद्वार को बताया कि पांच साल तक इस पर काम करने के बाद अब भारत की और से फैसला किया जाना है मुख्या मंत्री भुपेस बगेल ने ट्वीट किया है कि आंकरों पर नजर डालिये तो पता चल जाएगा दरासल अमरित काल में देश में कथित एतिहासिक विकास का दावा असरत्य है वास्विकता यह है कि यूपीय के दस वर्ष के कारेकाल में जीडिपी की औसत वार्षिक वृद्धी पर एंडिये के विगत नौ साल के कारेकाल के तुलना में अधिक रही है जैसे 2019 से 2022 के बीच कोवीट संकत आया था वैसे ही 2006 से 2008 के बीच वैस्विक मंदी भी आई थी की जाली रिपब्लिकन सांसदों ने बिलंकन से चीनी नेतरत्र को या बताने का आगड़ा किया है कि एसे हमें उसका अक्रामक रवया आस्त्त विकारे हैं यह मांग ऐसे समर्पर की गई है जब लंकन चीन की यात्रा करने वाले हैं ऐसे में अमेरिकी सांसदों की ओसर ब्लिंकन और ट्रेजरी सर्चीफ जेनेट येलेन को एक पत्र लिखा है एर मार्सल एपी सिंग को भारतिय वायू सेना का नया उप्रमुक न्यूक्त किया गया है सिंग ने एर मार्सल संदीप सिंग की जगा ली है एर मार्सल संदीप सिंग 31 जनवरी को रिटार्ट हो गया थे भारत का परचम अमेरिका में एक बार फिर लहराया है भारतिय मुल्की प्रमिला जैपाल को इमिग्रेशन के लिए बने पावर्पुल हाउस जूरिसियरी कमेटी के पैनल का रैंकिंग सदस्य नामित किया गया है इसी के साथ वा उपसमीती में नित्रित्व करने वाली पहली अप्रवासी बन गई है इन दौर में हाली में शुरू हुए कोकिला बिन धिरुभाई अंबानी अस्पतार के पार्टनर बाल्चंत महता ग्रूप की फॉर्म पर इंकम टेक्स पर छापा पर आ है देश की अलग-अलग चालिस स्थानों पर आयकर विभाग ने एक साथ कारवाई की है आयकर विभाग ने अधिकारी ग्राहक बनकर डियलस स्टेट के छेत्र में कारे करने वाली बीसी एम के प्रोजेक्ट पर गया थे इसके बाद आयकर चोरी का खुलासा हुआ युवाओं को ससक्त बनाने और अम्रित पीठी के सपने को साकार करने में मदद के लिए वित मंत्री निर्मला सीता रमन ने विसेश ध्यान रखा है विभिन उद्योगों की जरूरतों के हिसाब से युवा सक्ती को तयार करने पर जोड़ दिया गया है इसके लिए महत्वा कांची डास्टिय प्रसिक्चु प्रोचाहन योजना के तहट 47 लाख युवाओं को वितिय बदत प्रदान करते वे दक्स बनाया जाएगा अधिरंदन चौधरी बोले किन सरकार का फर्ज होता है आम लोगों को सुविधा मोहिया करवाना लेकिन ये सरकार जेब कटुआ सरकार बन गई है उन्होंने तंज कस्ते हुए कहा है कि सरकार हमारी जेब से 1000 लेकर हमें 200 रुपे देती है एसा दिखाती है जैसे हमपर दान किया जा रहा है जबकि ये हमारा हक है अधिरंजन चौधरी आगे बोले ये दान और दानी का स्वरूब जो सरकार दिखा रही है उसे समझना चाहिए कि हम हिंदुस्तान के नागरिक है प्रजा नहीं जो चबनी सरकार देती है उसमें भी वो धिंटोरा पीटती है लोगसबाव विधानसबाद चुनाव लड़ने पर रोक लगाने की मांग वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में गुरुवार को सुनवाई हुई है सुप्रीम कोर्ट ने इस जनहिती याचिका को खारेज कर दिया है जीवाई चंदर चूर ने कहा है कि याचिका करता के वकील ने कहा है कि या इसलिए गलत है क्योंकि जिस सीट को छोड़ा जाता है महाँ पर दोबारा चुनाव होता है वोटर को दोबारा आना पड़ता है यह नुचिद 19 का उलंगन है भारते रिजर्ट बैंक ने देश की सभी बैंकों से इस बात की दीटेल मांगे है कि गौतम अडानी की अडानी समुकी कमपनियों को उन्हें कितना कर्ज बाटा है यह बात गुरुवार को समाचार एजेंसी रोइटर्स को सरकारी और बैंकिंग छेतर से जुरे सूतरों की ओर से दी गई है हाला कि इस बारे में जब एजेंसी की ओर से आर्बिया से प्रतिक रिया मांगी गई तब उस पर त्वरिज जवाब नहीं आया है अमेरिकी राष्ट पती जो बाइडन का माना है कि क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेकनोलोजी पर भारत अमेरिका की पहल दोनों देशों के लिए एक लोगतांतरिक प्रद्योगी की पारिस्थित्य की तंतर बनाने के लिए महत्वपून है वाइड हाउस ने यह जानकारी दिये कि भारत अमेरिका संबंदों में ICT को next is big thing बताया जा रहा है नंगलवार को यहां वाइड हाउस में अमेरिका के राष्ट्य सुरक्षा सलाकार जेक सूलिवन और भारत के अजीर दोभाल द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी नए बजट पर भारते किसान यूनियन के राष्ट्य प्रवक्ता राकेस टिकेत ने नाराजगी दिखाई उन्होंने कहाए कि किसान मजदूर और आदिवासियों के लिए इस बजट में कुछ नहीं है बजट के किसानों का कर्ज बढ़ाने की बात कही गई है राकेस टिकेत ने कहाए किस बजट से कमपनियों को फाइदा होगा और किसानों का कर्ज बढ़ेगा हमारे तवारा पूछे के सवाल का अप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्ट इंबॉक्स में लिख कर दिया था अब बरते हैं आज के सवाल की ओर आज का सवाल है युवाओं को ससक्त बनाने के लिए सरकार को कौन से कदम उठाने चाहिए आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्ट बॉक्स में लिख कर जरूर बताया आज के लिए इतना ही धन्यवाद